अलो एव्रीवन, लेट्स बेगें विच्चिन नम्बर 174 अवफ द कम्पनी आग 2013 अथिस अप्लिकेबल होता है जिनको जो है मीटिंग करानी है मतलब कि जिस टारिक्टर जिस ओपीसी के पास में इक ही टारिक्टर है उसको क्या अप्लिकेबल है इसके प्रोविजिन्स नहीं इसलिए यह वाला सेक्षिन भी उसका अप्लिगेबल नहीं है तो कोरम जो है वह मिनिमम रिक्वार्मेंट हो थी कि इतने डारेक्टर्स अगर आएंगे तो ही माना जाएगा कि यह मीटिंग जो है वालेड है और मीटिंग जो है वह कॉंडक्ट हो सकती है और अगर उतने लोग नहीं आया है तो फिट ना तो कोई बिजनेस ट्रांजेक्शन हो सकता है और अगर हो गया तो वालेड नहीं माना जाएगा तो कोरम होता कितना है तो कोरम में ऐसा होता है कि जो वह जो है वह आपके काउंट होंगे आस कोरण तो जैसे सब्बोज किसी कंपनी में टोटल तेर तो उसका 1 3rd अगर हम करेंगे तो 3 तो 3 और 2 whichever is higher तो मतलब हाँ पर जो quorum होगी that will be 3 अच्छा अगर मैं बोलू कि किसी company में जो है वो 7 directors है टोटल तो 7 का अगर हम 1 3rd करेंगे तो वो कितना आएगा 2.3 आएगा 2.33 तो उस case में 2.33 directors अब कहां चलाओगे तो यहाँ पर इन्होंने साफ साफ लिखा है कि कोई भी fraction अगर होगा तो उसको हम मानेंगे 1 तो मतलब कि 2.3 will be considered as 3 और उस case में 2.3 की जगा हम मानना जाएगा कि it is considered as 3 तो उसलिए यहाँ पर 3 or 2 whichever is higher again यहाँ पर 3 जो है quorum बन जाएगा ठीक है I hope कि आपको समझ आगया होगा यह एक revision classes do not expect कि बहुत साथ आपको मैं explain करूँगी उसके बाद में है जो total strength है shall not include those directors जिन की जगा खाली हो गई है ठीक है those who are vacated उनको जो है count नहीं करेंगे total strength में नो कोरम जो है throughout the meeting होना चाहिए इस स्टेडी में आपको बोल सकते हैं कि मतलब जो Mr. X थे वो starting में आ गए और पीच में चले गए और पीच में चले गए और पीच में चले गए या कुछ भी हो गया तो it should not happen अब मीटिंग के पीच में पीच में चैसे होगी अब मतलब वो throughout the meeting नहीं थे वो कहीं चले गया कुछ भी हो गया तो इस कीस में ऐसा है कि not just start start but it should be throughout ठीक है now it may be noted कि जो articles है ठीक है कि not specify a quorum which is less than the prescribed तो इसमें जो हमारे सार है उन्होंने जो है बहुत अच्छा से example दिया है कि जिसे suppose शुभम single sir जो मेरे सर है उन्होंने काफे अच्छा example इसमें दिया हुआ है I suppose आपकी फादर ने आपको बोला कि बेटा तुम 10 बजे से पहले पहले घर आ जाना so your mother cannot tell you कि बेटा तुम 11 बजे तक घर आ जाना but your mother can tell you कि बेटा तुम 8 बजे से पहले पहले घर आ जाना तो that means जो आपकी फादर ने बोल दिया है उस limit को आपकी मदर exceed तो नहीं कर सकती है बट उससे भी जादा extract provision आपके लिए बना सकती है तो उसी तरह से काम होता है AOA का तो AOA में जो you know उसमें आक्ट में लिखा है वो तो आपको मान नहीं है लेकिन यह क्या कर सकती है ना यह higher यह है कि AOA जो है आपकी जो प्रोसीडिंग जो और जादा स्ट्रिक्ट तो बना सकता है लीनेर्ट नहीं कर सकता तो इसमें यह है कि इत में भी noted कि जो articles है वो specify नहीं कर सकते कोई भी कोरम जो less हो इससे लेकिन अगर यह higher number देना चाहें कोरम का तो वो जो है वो हो सकता है ठीक है उसके बाद में कुछ modifications है now this modification applies to section number 8 section number 8 companies तो इसमें क्या बोला है कि जो section number 8 है उसमें जो है वो कोरम क्या रहेगी उसमें जो कोरम रहेगी that will be 8 members or 25% of its total strength whichever is less whichever is less यहाँ पर high नहीं है यहाँ पर low है तो मतलब 8 लोग या 25% of the total strength whichever is less now provided that the quorum shall not be less than two members लेकिन दो लोग उसे कम नहीं होने चाहिए दो लोग तो होना ही चाहिए यहाँ पर भी ठीक है ना उसके बाद में क्या है उसके बाद में आपका है कि जो भी डारेक्टर्स ओडर विजूल मोट से करें उनको मानेंगे कि वो जो है कोरम में काउंट हो रहे हैं unless they are to be excluded for any item of business under any provisions or act तो इसमें यह जब तक उनको exclude करने के लिए ना बुला जा तब तक आपको जो है include करना पड़ेगा now यह 174 subscription number 2 क्या बोलता है कि अगर जो number है continuing directors को वो जैसे reduce हो गया below the quorum जो fixed है act में ठीक है कि मदब जो directors अब continue करेंगे वो कम ही रह गया उत तक quorum से भी कम हो गया तो उस case में हम क्या करेंगे उस case में जो है हम increase करेंगे number of director जिससे हम at least quorum तक तो पहुझे है जिससे टू डारेक्टर से तो एक ही रह गया या फिर जैसे suppose इसमें one third था ठीक है one third था एक डारेक्टर वाली तो देखो chance मुश्किल है लेकिन जैसे one third थी total strength ठीक है अब जैसे suppose total 12 डारेक्टर से तो पहले हमारा quorum बन रहा था चार डारेक्टर से लेकिन अब जो है दो चले गए उस case में हम क्या करें या चार चले गए तो उस case में वो तीन चले गए तो उस case में हम क्या करेंगे तो हम पे जो है quorum तक तो हमें पहुझना है दो डारेक्टर तक तो हमें तो हमें क्या करना पड़ेगा number of directors को बढ़ाना पड़ेगा या फिर हमें general meeting भी बुला सकते हैं सामना general meeting ठीक है उसके बाद में 174 subsection number 3 क्या बोल रहा है 174 subsection number 3 बोलता है कि where at any time the number of interested director exceeds or is equal to two-third of the total strength of the board of directors तो उस case में जो quorum होगा shall be number of non-interested directors who are present at the meeting but their number must not be less than 2 तो इसमें नोनी ये बोला है कि अगर जो है interested director interested director जो है ये आपका 182 subsection number 2 में है तो इसमें नोनी ये बोला है कि अगर जो interested director है ठीक है interested director अगर इतना जादा हो गया है कि वो two-third जो total directors उसके two-third से जादा को exceed कर रहा है तो उस case में फिर जो quorum माना जाएगा that will be for the non-interested directors only क्योंकि two by third से जादा का जो composition है that is been the interested director तो उस case में कोई भी meeting अगर होगी तो वो जो है non-interested director के quorum से होगी और उनका quorum भी कम से कम दो तो होना ही चाहिए उससे जादा भी हो सकता है तो 184 subsection no.2 में interested director के बारे में है तो वो बोलता है कि हर director जिसका किसी भी तरह है तो directly या indirectly concern है या interest है ना contract या arrangement या proposed contract में जो की या तो body corporate के साथ हुआ है in which search director और search director is in association और वो 20% से जादा की shareholding रख रहा है या फिर एक firm के साथ हुआ है किसी और entity के साथ में हुआ है search director is a partner, owner, member और as the case में भी तो ये जो है ये interest rate director की definition है ठीक है अब उसके बाद में इन्होंने यहाँ पर एक exception दिया है exception किसको है private company को है किस बात के exception है जिसने मतलब default ना के आओ 92 और 137 में definitely उसको ये exception है interested director वाले में कि जो interested director है वो participate कर सकता है अगर वो जो है अपना interest disclose कर दे pursuant to the section number 184 तो ये वाली जो है this is very very important जो private companies है उनको exception में ली होई है ये वो चाही तो आप interested director को भी include कर सकती है but provided they have to they have to disclose their interest as per section number 184 ठीक है फिर उसके बाद में है आपका adjournment of meeting which could not be held for the want of quorum तो अगर जिससे quorum नहीं हो पाया तो उसके इसमें automatic adjournment हो जाता है automatic adjournment कैसे होता है next week same day time and place और अगर कोई national holiday है तो हम मानेंगे next succeeding day ठीक है नो क्या Sunday national holiday है this might be confusion among many but मैं आपको बता दू कि जो Sunday है वो जो है national holiday नहीं है उसी तरह से एक केस जो है वो और बहुत जादा important है कि आप चाहो तो meeting को national holiday पे schedule तो कर सकते हो लेकिन adjourn नहीं कर सकते है मतलब original meeting तो हो सकती है national holiday पे लेकिन adjourn meeting जो है वो आप जो है automatic adjournment वाली वो national holiday पे नहीं कर सकते हो लेकिन अगर अगर अपने पनी मर्जी से adjourn करी है voluntary adjournment है उस case में भी आप जो है national holiday कर सकते हो ठीक है so this is very very important also क्या हम alternate director को को कोरम के लिए मानते तो हम मानते है और हम audio visual mode वालों को भी वो मानते है कोरम में ठीक है now एक चीज जो है वो और आती है कि जैसे suppose कोई video conferencing meeting हो रही है और उसमें original director भी है और alternate director भी है तो उस case में हम क्या करेंगे तो किसको हम माने original director को या alternate director को original director की जगा ही तो था alternate director पर आप दोनों है तो उस case में आप उनको दो लोग नहीं मानोगे आप सिर्फ कोरम के लिए काउंट करोगे of original director ठीक है लेकिन ऐसा नहीं कि alternate director को हटा दोगे वो meeting में रह सकता है but you will not count that person for quorum if the original director is there ठीक है so these were some additional points ठीक है न और ये मैंने बने बताई दिया था कि OPC जिसके पास एक director उसको ये section नहीं लगे का now example देख लेते हैं क्या है example so there are nine directors जिसमें की जो out of which two offices of the directors have fallen vacant now according to section number 174 subsection number 1 जो कोरमे वो 1 third होती है या 2 होती है whichever is higher और जो total है तो बीडराइब after deducting the number of directors whose offices are vacant तो ये जो है ये वही example ये रिपीट करा है ना उगर 15 हो गए है तो क्या होगा ना उगर 15 हो गए है और किसी भी time पे exceed कर दिया है इंट्रिस्टेट डारेक्टर वाला पोइंट आ गया है तो नौन इंट्रिस्टेटर डारेक्टर से हम जो है वो कोरम बनाएंगे तो ये हम नेक्स वीडियो से स्टार्ट करते है